ज़रा हटके ज़रा बचके में विक्की कौशल का अंदाज तो आप सभी को पसंद आया ही होगा। अब वो एक और family drama film the great Indian family में नजर आने वाले हैं। हालांकि विक्की कौशल का इस फिल्म में अंदाज और अंदाजे बयां दोनों अलग होगा। विक्की, बहुत बहुत स्वागत है ABP news में।
Thank you, thank you so much.
Back to back एक फैमिली फिल्म आ रही है आपकी the great indian family. हालांकि आपका किरदार काफ़ी अलग है। अ, शायद किसी ने इमेजिन नहीं किया था कि विक्की कौशल एक भजन कुमार के रूप में, एक सिंगर के रूप में हमें जब वो गाना आया ट्विटर पे आजा कन्हैया ट्विटर पे, तब हमें समझ में आया कि आप एक सिंगर का किरदार निभा रहे हैं और इस फिल्म में आप पंडित बने हुए हैं, मतलब आउट ऑफ द बॉक्स, मतलब <coughs> क्या कहना चाहेंगे आप?
जी जी जी। पहले तो रवि जी, मैं आपके चैनल के ज़रिए सारे दर्शकों को थैंक यू बोलना चाहूँगा, जो पिछली फिल्म को उन्होंने सराहा है और प्यार दिया है, तो उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और उसी आस में एक और फैमिली फिल्म लेकर आ रहे हैं, the great indian family, बाईस सितंबर को आ रही है सिनेमा घरों में। और एक बहुत ही फैमिली ओरिएंटेड फिल्म है, जैसे कि नाम में ही फैमिली है। और हर फैमिली की जो एक हमारी खासकर इंडियन फैमिलीज़ की जो एक अटूट एक रिश्ता होता है, चाहे नोक-झोंक हो, चाहे खुशियाँ हो, चाहे कुछ भी हो, एक जो साथ में एक जो उनका एक अटूट रिश्ता होता है, उस पर आधारित एक फिल्म है। और हाँ, पंडितों की फैमिली है और भजन कुमार का एक रोल है जो डिवोशनल जगराते करते हैं और जागरण करते हैं। और ये मेरे लिए बड़ा यूनिक कैरेक्टर था, पहले मुझे ऐसा निभाने का मौका नहीं मिला था। तो जब मैंने पहली बार इस फिल्म को की नरेशन सुनी थी तो मुझे लगा यार ये बड़ा प्यारा नाम है और प्यारा किरदार है, इसमें बहुत इनोसेंस है। इसे पता है कि बलरामपुर वाले शहर का रॉक स्टार है ये, और ये बिल्कुल हम्बल नहीं है उस बारे में, इसे बड़ा पसंद है कि रॉक स्टार होना और मज़े लेता है और मज़े मतलब बिल्कुल डिवोशन जब हो, भक्ति हो तो पूरी भक्ति से करता है, बट अदरवाइज उसे वो स्टार होना भी बड़ा पसंद है। पर जैसे कि हर इंडियन परिवार में होता है कि स्टार आप घर के बाहर तक रहते हो, घर के अंदर आके आप घर की दाल बन जाते हो, तो फिर ब्रेड लेके आ, कभी दूध लेकर आओ और वो सब चलता रहता है।
हम्म।
तो उसकी कंप्लेंट यही रहती है।
तो आपके मम्मी पापा भी आपको अभी भी ऐसे ही ट्रीट करते हैं? मतलब आपने दस सालों में बहुत कुछ अचीव किया है, one of the biggest स्टार हैं आप।
हाँ, और हाँ हाँ नहीं देखिए, माँ बाप माँ बाप की आंखों में तो आप बचपन से स्टार होते हो, पर आपको वो मतलब वो ज़मीन पे भी रखना ज़रूरी है, <laughs> you know, तो उनके लिए तो आप बेटे भी हो, पर उनके आप आंखों के तारे भी हो।
हाँ।
तो वैसे ही भजन कुमार के लिए भी है कि बाहर तो स्टार है ही, पर घर वालों के लिए वो घर की दाल है।
हाँ। तो जैसे कि आपने बताया कि माँ-बाप के स्टार तो होते ही हैं बच्चे, लेकिन एक रियलिटी चेक भी देते हैं, मतलब आपके पापा या मम्मी रियलिटी चेक देते रहते हैं आपको कि हाँ विक्की कौशल होगा बाहर, लेकिन घर में तो यार तू विक्की है हमारा।
जी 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 हाँ नहीं, ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स, और वो वो कभी बदलता नहीं है, मतलब दे आर वेरी हैप्पी और वो हमेशा खुश रहते हैं और उन्हें खुशी होती है सब कुछ देखकर कि ऊपर वाला इतना मेहरबान हो रहा है और इतनी खुशियाँ दे रहा है, तरक्की दे रहा है। पर हाँ, घर पे तो वो जो डायनामिक्स होते हैं, जो इक्वेशन होती है, वो तो सेम ही होती है।
फिल्म काफ़ी इमोशनल नज़र आती है, हमने इसका ट्रेलर देखा, उतने ही आप इमोशनली अपने फैमिली के साथ, रियल फैमिली के साथ भी बहुत बॉन्डेड हैं। इसके बारे में क्या कहेंगे? कोई सिमिलैरिटी आप देखते हैं इस तरह के?
देखिए, जहाँ तो हमारे हर घर की कहानी है कि मतलब जहाँ खुशियाँ होती हैं वहाँ कुछ बर्तन तो गिरते ही हैं, और वो आ, मुझे ऐसा लगता है कि वो ज़रूरी भी होता है, क्योंकि हमेशा उसके बाद ना जब कुछ कॉन्फ्लिक्ट हो जाए और कुछ नोक-झोंक हो, उसके बाद रिश्ते और गहरे हो जाते हैं और और वो नींव ना और स्ट्रांग हो जाती है। तो आ, तो वैसे ही इस इस कहानी में भी हो रहा है और इस परिवार के साथ भी हो रहा है आ, कि किसी कारणवश इनमें भी कंफ्यूजन होता है, इनमें भी कॉन्फ्लिक्ट आता है, और फिर उस कॉन्फ्लिक्ट को कैसे ये रिजॉल्व करते हैं, नहीं करते हैं, क्या होता है इनके साथ, तो उस पे उस पे ये फिल्म है।
हम्म, हमने सुना है कि एक आपका फैमिली व्हाट्सएप ग्रुप भी है, रॉकिंग फैमिली। <laughs> किस तरह की बातें आप लोग करते हैं उसमें? <laughs> आप हैं, कटरीना है, मम्मी पापा है, सनी है।
हाँ, हमारा हाँ, हमारा फैमिली ग्रुप है। नहीं, इसमें तो ये तो बहुत बड़ा ग्रुप है, इसमें सारे रिश्तेदार भी हैं, मौसियाँ भी हैं और मामा जी भी हैं और चाचा जी भी हैं और मेरी बुआ भी हैं और सब सबको ही है।
हाँ। हाँ। हाँ।
और बड़ा मज़ा आता है सारे। एक तो मतलब वो good morning, good afternoon, good night, good evening वो भी होता है, और जोक्स भी शेयर होते हैं और मीम्स भी शेयर होते हैं, फिर इमोशनल वीडियोस भी शेयर होते हैं, और सबके फिर बर्थडे भी वहाँ मनाए जाते हैं, एनिवर्सरी भी मनाई जाती है, तो वो एक अच्छा ग्रुप है हमारा।
वो भी होता है। अच्छा। हम्म। कभी ऐसा होता है कि फेक व्हाट्सएप फॉरवर्ड उसमें आते हैं और फिर आप रियलिटी चेक देते हैं कि भाई ये फेक मैसेज है, ऐसा बहुत होता है व्हाट्सएप ग्रुप में?
नहीं नहीं, वहाँ पर इतना सीरियस डिस्कशन वहाँ होता ही नहीं है। वहाँ सब मस्ती मज़े से सब हो रहा होता है, और जब भी जो भी सीरियस होता है वो कॉल पे होता है फिर, पर ग्रुप में जब तक टेक्स्ट है सब जोक शेयर कर रहे होते हैं।
अच्छा। हम्म, विकी, इस फिल्म की शूटिंग अगर मैं गलत नहीं तो कानपुर में आप लोगों ने की है, कानपुर ही दिखाया है इसमें।
जी नहीं, ये एक्चुअली हमने सेट बनाया था आ, क्योंकि तब आ, आ, हालात सही नहीं थे to go to real locations and shoot it, पर ये पूरी फिल्म सेट पे बनी है। बट हाँ, एक एक बलरामपुर एक शहर हमने क्रिएट किया है आ, जिसकी ये कहानी है।
हम्म। हम्म, विकी, मैं ये जानना चाहूँगा कि इस तरह का किरदार निभाना एक सिंगर का, और वो भी भजन जो गाता हो ऐसा सिंगर, और जो पूजा पाठ करने वाला पंडित हो, इस किरदार को निभाने के लिए आपने किस तरह की तैयारी की, किस तरह से ऑब्जर्व किया आपने जो भजन गाते हैं? ऐसे कुछ भजन गाने वाले सिंगर्स हैं, अनूप जलोटा हो गए हो गए, नरेंद्र चंचल हुआ करते थे, काफ़ी मशहूर उनके जगराते वाले गाने हुआ हुआ करते हैं।
जी। जी। जी।
आ, आप बताना चाहेंगे आपने किन सिंगर्स को ऑब्जर्व किया और किस तरह की तैयारी की इसके लिए?
अ, पहले तो जब ये स्क्रिप्ट मिली तो मैं काफ़ी टाइम तक विक्टर सर जो हमारे डायरेक्टर है विजय कृष्ण आचार्य, उनके साथ मैंने मुझे काफ़ी बातचीत में मुझे काफ़ी अच्छी रिसर्च मटेरियल और काफ़ी गाइडेंस मिल गई थी कि इस चीज़ को हम ऐसे प्ले कर सकते हैं और ऐसा कर सकते हैं। और फिर जब इस चीज़ इस इस कैरेक्टर का लुक डिसाइड हुआ कि अच्छा यार ये ऐसा दिखेगा, ऐसे कपड़े पहनेगा, तो थोड़ा और पता लगा कि अच्छा इसको हम ऐसे देख रहे हैं। फिर ऑफ कोर्स यूट्यूब पे बहुत, जैसे आपने नाम लिए, उन सबके वीडियोस देख के भी बहुत हेल्प हो जाती है अ, कि अच्छा यार ये पहले नाइन्टीज़ में ऐसे हुआ करता था, अब ये अब के ज़माने में थोड़ा सा मॉडर्न ऐसे हो रहा है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और कई बार वो जो एक होता है ना बॉलीवुड की धुन को लेके एक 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 भजन और आरती बनती है, तो उसमें भी एक अपना मज़ा है।
हाँ।
तो वो सारे वीडियोस देख के भी काफ़ी रेफरेंसेस।
तो किसी पर्टिकुलर सिंगर को आपने फॉलो किया?
नहीं, ओवरऑल सभी सभी जितने यूट्यूब पे एक, एक, एक आप वो प्लेलिस्ट अगर मेंशन करो तो जितने आते हैं तो वो सबको ही देख के कुछ कुछ, जैसे मास्टर सलीम भी बहुत अच्छा काम करते हैं और वो भी बहुत ये जागरण और जगराते करते हैं, तो उनकी भी एनर्जी बहुत कमाल होती है।
हाँ।
तो आ, उनके भी वीडियोस देख के, सबके वीडियोस देख के कि अच्छा यार ये दुनिया ऐसी है, ऐसा एक परफॉर्मेंस है। और क्योंकि जगराते खुद भी देखे हैं रियल, अपनी मम्मी के साथ जाकर, you know आपने भी पार्टिसिपेट किया है, आपने भी देखे हैं, तो आपने वो देखा है कि वो कैसे ऑडियंस को बिल्कुल एक एक ना वो आपको लगता है कि यार अच्छा भजन कीर्तन में क्या आपको मजा आएगा, क्या करेंगे, पर वो आधे घंटे में आपको पता लगता है आप ही नाच रहे होते हो इतना मतलब मजे से।
हम्म हम्म।
So they know how to बिल्कुल hold a crowd, you know in that sense. तो वो लाइव भी मैंने कई बार देखा है, तो वो भी कुछ कुछ एक जहन में रह जाते हैं रेफरेंसेस, तो ये सब मिलके ही कहीं ना कहीं काम आ गए थे।
विजय कृष्ण आचार्य जो हैं धूम सीरीज के लिए जाने जाते हैं, ठग्स ऑफ हिंदुस्तान उन्होंने बनाई थी, एक्शन एडवेंचर फिल्में बनाते हैं।
जी। जी। <laughs>
उन्होंने जब आपको कॉल किया इस फिल्म में काम करने के लिए एक भजन भजन कुमार के तौर पर सिंगर के, आपका रिएक्शन क्या था?
जी।
आपको यकीन हुआ कि मतलब मुझे कौन बुला रहा है और क्यों बुला रहा है?
मुझे एक्चुअली पहले जब फ़ोन आया कि यशराज की फिल्म है और विजय कृष्ण आचार्य जी डायरेक्ट कर रहे हैं, तो मुझे लगा कि पता नहीं कौन सी बड़ी अब एक्शन फिल्म कुछ हो रही है, क्या है। उन्होंने कुछ बताया नहीं किस फिल्म के बारे में है, क्या है। फिर जब आके नरेशन शुरू हुई और उन्होंने सीधे फिल्म के बारे में फिल्म नरेट करना शुरू की, तो मैंने देखा अरे यार ये तो थप्पड़ भी नहीं आ रहा है, ये तो मुझे ये तो मुझे एक्शन फिल्म लग नहीं रही है। फिर जब पूरी कहानी सुनी, ऑब्वियसली मैं इमोशनली मूव्ड था कहानी से, किरदारों से। आ, फिर मैंने विक्टर सर को पूछा कि सर आप हो कहाँ से, क्या है आपकी हिस्ट्री क्या है? उन्होंने बताया मैं कानपुर से हूँ, दिल्ली से थिएटर किया है। ऑब्वियसली इतना तो मुझे पता था professionally he is been a writer for years now और डायरेक्टर। तो मैंने कहा अच्छा, तो फिर मुझे लगा कि ये तो आपकी फिर सबसे सच्ची फिल्म है ये, you know ये तो कह रहे हैं हाँ यार ये मैंने ना ज़िंदगी देखी है, ये जी है ज़िंदगी, और वहाँ से मुझे एक पन्ना निकालना था, हाँ कि मुझे ना ये अपनी दुनिया में ही इतना एंटरटेनमेंट है कि मुझे अब वो मन कर रहा था कि मैं अपनी दुनिया से कुछ हमारे इर्द गिर्द जो प्यारी चीज़ें होती हैं वो हमें लगता है कई बार कि इसमें क्या एंटरटेनिंग है, पर बहुत एंटरटेनिंग चीज़ें होती हैं जब आप बाहर से देखो तो।
वहां से रेफरेंस लिया उन्होंने कानपुर वाला।
तो कह रहे थे हाँ यार ये एक कहानी है जो बहुत आ, मतलब दिल से लिखी हुई है। तो मैंने कहा, और मेरे दिल को तो छू ही गई थी जब तक मैंने कहानी सुनी थी। सो we just या गॉट अलोंग।
क्योंकि ज़रा हटके ज़रा बचके में भी आप एक बहुत साधारण इंसान बने थे, बहुत नॉर्मल एक मिडिल क्लास गाय थे, और इस फिल्म में भी आप एक बहुत कॉमन मैन की तरह नज़र आ रहे हैं। आपकी जो जर्नी रही है वो भी बहुत एक एक साधारण इंसान की रही है।
जी।
आप चौल में पले बड़े हैं, मुंबई के मालवनी इलाके में रहते थे।
जी।
अब, अब इतने सालों बाद जब आपने इतना कुछ अचीव कर लिया है अपनी लाइफ में, अपनी जर्नी को किस तरह से देखते हैं आप? क्या कुछ आपके मन में आता है जब आप पीछे मुड़ के देखते हैं कि आपने शुरुआत कहाँ से की थी? आपके पापा श्याम कौशल जो स्टंट मास्टर हैं, उन्होंने भी स्टंट डायरेक्टर हैं, उन्होंने भी काफ़ी स्ट्रगल किया और जहाँ वो पहुँचे उसके लिए बहुत उन्हें मेहनत लगी।
जी।
आप अपने स्ट्रगल को और इस जर्नी को कैसे देखते हैं?
ओह, पहले तो मतलब बहुत ऊपर वाले का शुक्रगुजार होता हूँ कि you know कि जितना उन्होंने दिया उतना मतलब उतने ख्वाब नहीं देखे थे कि यार ऐसा कभी कुछ होगा, हो पाएगा, नहीं हो पाएगा। जैसे शुरू में तो हर चीज़ का ऑडिशन ही देता था, चाहे वो मेन लीड हो, चाहे सेकेंडरी कास्ट हो, हर चीज़ के ऑडिशन देते, कभी होता था, कभी नहीं होता था। अ, तो जी, तो फिर फिर जितना मिला है, जितने लोगों का प्यार मिला है, सब कुछ, ये तो बहुत मतलब God has really been kind and I hope this is just the beginning of the journey.
अब बहुत सारे छोटे-छोटे रोल्स भी आपने किए पहले।
पर but we just see it with a lot of gratitude. We just see it कि यार बस सिर झुका के ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करते हुए काम करते रहो uh, सच्चे मन से। बट अच्छा लगता है कि you know कि really I don't know, surreal तो फील होता ही है कि अभी तक जर्नी अच्छी रही है और आगे बाय गॉड्स ग्रेस अच्छी ही रहे।
अमूमन ऐसा होता है कि इस फिल्म इंडस्ट्री में जब कोई काम करता है तो वो लोग चाहते हैं कि उनके बेटे भी हीरो बने, इस तरह का फिल्म इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ कोई काम करे।
हम्म। जी।
क्या लेकिन ये सच है कि आपके पापा जो हैं श्याम कौशल, उन्होंने आपको मना किया था कि फिल्म इंडस्ट्री में मत आना, बहुत बहुत अनप्रेडिक्टेबल सी इंडस्ट्री है, और इसीलिए आपने इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल की थी?
नहीं, ऐसा अ, पहले तो कभी घर पे ना अ, अ, मेरे मम्मी पापा ने कभी कुछ बोला नहीं था कि ये प्रोफेशन करना है या ये नहीं करना। उस बारे में कभी उन्होंने कोई वो प्रेशर डाला ही नहीं था। उन्होंने जब पढ़ाई का टाइम था उन्होंने बस ये कहा कि पढ़ाई पे फोकस करो, जो आप काम कर रहे हो, जिस उम्र में कर रहे हो, उस पर पूरी शिद्दत से काम करो। तो जब पढ़ने लिखने का टाइम था तो उन्होंने कहा नहीं, नंबर अच्छे, मतलब पढ़ाई पूरी करो, मेहनत पूरी करो, You know.
हम्म।
तो फिर जब नंबर अच्छे आने लग गए, मेरी भी मैथ्स में रुचि थी, मुझे मैथमेटिक्स अच्छा लगता था, तो अपने आप ही वो रास्ता ऐसा बना कि मैं इंजीनियरिंग करने लग गया और अच्छा भी लगता था। पर कभी शायद वो मन में था कि नाइन टू फाइव शायद हो नहीं पाएगा मेरे से, वो शायद डीएनए में नहीं है, और ना कभी किसी ने परिवार में, चाहे दादाजी हो चाहे पापा हो, किसी ने वो नाइन टू फाइव वाला ऑफिस कल्चर वाला काम ही नहीं किया है, तो वो शायद खून में था भी नहीं। तो ये पता था कि इंजीनियरिंग की पढ़ाई पूरी कर ली थी मैंने, पर ये पता था कि मैं शायद वो लाइफ लॉन्ग ना वो नाइन टू फाइव कल्चर में फिट नहीं बैठ पाऊंगा, और मैं स्टेज पे हमेशा से एक्टिव था, तो कहीं ना कहीं वो हुआ कि यार ये करने में तो ये मज़ा आता है कि परफॉर्मेंस, you know, perform करने में बड़ा मज़ा आता है।
हम्म।
सो, पापा का यही था कि उन्हें दिक्कत उस बात से नहीं थी, वो ऑब्वियसली उनकी आशा ये थी कि मैं नाइन टू फाइव जॉब करूं, क्योंकि परिवार में किसी ने किया नहीं है, क्योंकि उसके अपने सुख है, अपने उसकी सिक्योरिटी है, स्टेबिलिटी है कि नाइन टू फाइव का जॉब है, मंथली सैलरी होती है, सैटरडे संडे ऑफ है, जो भी है जो होता है, जो किसी ने देखा नहीं था।
हम्म। एक स्टेबिलिटी है।
तो उनको बड़ी आशा थी कि फाइनली इंजीनियरिंग करके तो लड़का वही करेगा, तो वो खुश थे। पर जब मैंने कहा कि नहीं एक्टर बनना है, तो उन्हें लगा कि अरे यार, क्योंकि उनको उसकी इंस्टेबिलिटी पता है कि इस इंडस्ट्री में यार कितने परसेंट सक्सेसफुल हो पाते हैं जिनको स्टेबिलिटी मिल पाती है, वो भी स्टेबिलिटी भी साल दर साल वो टेस्ट होती रहती है, क्योंकि आप एक काम करते हो और उस काम के दौरान आप अगला काम ढूंढ रहे होते हो, तो वो ऐसा नहीं है कि फिक्स्ड काम है आपका।
हम्म।
पर उनको ये था कि यार तुम्हारे कारण सही होने चाहिए, अगर कारण सही है तो ये बहुत अच्छी इंडस्ट्री है, बहुत प्यारे लोग हैं, आप प्लीज़ करो, पर अपने पैशन और अपने बलबूते पे ही करना और अपने ही मतलब you know ताकत पे करना और काम करते रहना अपने पे, अपने आप पर।
अच्छा विकी, आप एक्टर हैं, आपकी wife Katrina Kaif actor actress हैं, आपका आपके भाई सनी जो है वो एक्टर हैं, पापा तो मशहूर स्टंट डायरेक्टर हैं ही। फिल्म कितना आप लोग डिस्कस करते हो घर, और आपका सबसे बड़ा क्रिटिक कौन है? कौन मतलब आपको रियलिटी चेक देता है कि यार ये इसमें और अच्छा कर सकते थे, या अप्रिशिएट करता है? आ, कुछ बताना चाहेंगे कितना डिस्कस करते हैं और कितना कुछ?
अभी कभी कभार डिस्कस हो जाता है डिनर टेबल पे अनइंटेंशनली, हमारा इंटेंशन नहीं होता, पर बात करते करते कब फिल्मों की बात शुरू हो जाती है हमें खुद नहीं पता लगता, जब तक मॉम टोकती नहीं है कि अरे अब बहुत बातें हो रही है फिल्मों की, अब कुछ और बात करते हैं, फिर हमें लगता है कि हाँ यार कुछ बहुत ज़्यादा बातें हो गई थी।
अच्छा।
पहले नहीं होता था, जब हम बच्चे होते थे तब नहीं होता था, क्योंकि तब सिर्फ पापा थे और हमारी मेजोरिटी थी जो नहीं थे, तो हम कभी बात होती नहीं थी, पर अब थोड़ी ज़्यादा होने लग जाती है, पर हम कंट्रोल कर लेते हैं। और क्रिटिक्स तो सारे ही हैं, सारे ही मतलब परिवार वाले तो सच बोलते ही हैं और आपको मतलब और वो बुरा भी नहीं लगता कि कई बार अगर उनको कुछ चीज़ नहीं पसंद आई तो वो खुल के बोलते भी कि इसलिए ठीक लगी या ये बहुत अच्छी लगी यार ये इसमें मज़ा नहीं आया, तो वो सब तो सारे ही मतलब वो उस तरीके से ओपन है।
हम्म, एक अभी हाल ही में मैंने सोशल मीडिया पे एक एक वीडियो देखा, कौन बनेगा करोड़पति का, आप वहाँ अमिताभ बच्चन सार सर के साथ बैठे हुए हैं और एक महिला आपको बहुत इंटरेस्टिंग सवाल पूछ रही है कि शादी में मेन्यू किसने डिसाइड किया था। बहुत फनी मोमेंट है, आपका जवाब जो है वो भी बहुत फनी है कि नाश्ता मैंने डिसाइड किया था, डिनर पंजाबी क्या खाते हैं रात को हम, वो इतना मैटर नहीं करता।
सच बात है। <laughs> ऐसा ही हुआ था सच में।
वैसे मैं बता दूं कि राजस्थान में मैं आया था आपकी शादी कवर करने के लिए।
अच्छा आप आए थे?
आपको पता नहीं होगा क्योंकि अलाउड नहीं था अंदर। हम सब वहां पर इकट्ठा जमा थे वहां पर बाहर।
अच्छा अच्छा।
चलिए जाते जाते ये आपका जो अंदाज है, ये बड़ी हुई दाढ़ी, बड़ी हुई मूछें और बड़े हुए बाल बहुत अलग नजर आ रहे हैं। किसी फिल्म, खास फिल्म की तैयारी करें हमने सुना है। अच्छा
हाँ अभी हम, मैं शुरू करूंगा शूटिंग, छावा फिल्म है, लक्ष्मण जी के साथ फिर से काम करने का मौका मिलेगा, दिनेश विजन के साथ, तो उसकी शूटिंग जल्दी शुरू होगी, तो उसके लिए प्रिपरेशन चल रही है।
बस एक छोटा सा सवाल और कि गणेशोत्सव आ रहा है तो मैं जानना चाहूंगा क्या पंडाल हॉपिंग करना आपको पसंद है या कुछ पुरानी यादें आपकी?
जी, हाँ बिल्कुल, नहीं बिल्कुल, मुंबई में पला बड़ा हूँ तो गन, गणेश चतुर्थी तो हमारे लिए एक मतलब बिल्कुल हमारे रग रग में बसता है वो त्यौहार। और वो जो दस दिन होते हैं वो बिल्कुल आप कहीं जाए या ना जाए आपको आवाज़ें सुनाई देती हैं कि हाँ गन, गणेश चतुर्थी मनाई जा रही है। जो डेढ़ दिन होते हैं पहले तो वो तो कई आपके फ्रेंड्स एंड फैमिलीज रखते हैं, तो आप हर जगह जाते हो अपने फैमिली के साथ, तो वहाँ दर्शन तो होते ही हैं। और फिर बाद में पंडाल में भी आप जहाँ जहाँ जा सकें, तो इस बार भी मैं कोशिश करूँगा कि मैं जा पाऊँ कुछ बड़े पंडालों पे लाल बाग चा राजा देखने का मेरा एक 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 इच्छा है जो अभी तक पूरी नहीं हुई है।
अभी तक नहीं गए कभी आप लाल बाग?
नहीं, मैं सिद्धिविनायक जाता रहता हूँ, काफ़ी बार जाता हूँ, पर लाल बाग मैं कभी जा नहीं पाया और इस बार मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि मैं जा पाऊँ।
हाँ। तो हमारे दर्शकों को किस तरह से आप विश करना चाहेंगे गणेशोत्सव के, क्योंकि अब करीब है तो कुछ कहना चाहेंगे?
अरे एबीपी के सारे दर्शकों को आ, मेरी तरफ से गणेश चतुर्थी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप खूब सारे मोदक खाइए और खूब मस्ती कीजिए और बापा को खूब प्यार दीजिए और आशीर्वाद लीजिए।
चलिए, एबीपी न्यूज़ से बात करने का बहुत बहुत शुक्रिया। और ज़रा हटके ज़रा बच के जितनी बड़ी हिट हुई थी उससे कई गुना ज़्यादा बड़ी ये हिट फिल्म हो, ये हमारी शुभकामना।
Thank you so much. I really hope and pray कि ऑडियंस ने जितना प्यार ज़रा हटके ज़रा बचके को दिया वो आए और ये फैमिली फिल्म का भी लुत्फ उठाएं और प्यार दें इस फिल्म को भी।
शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, thank you.
Ravi Jain, ABP news, Mumbai.